Hello everyone, let's revise atoms. So what is atomic mass? Atomic mass carbon 12 के वन एटम के वन बाय ट्वेल्थ मास के इक्वल होता है। That's it. And one atomic mass को ए एम यू से लिखते हैं, जिसकी वैल्यू ये रही। नेक्स्ट है थॉमसन्स मॉडल ऑफ एटम। देखो थॉमसन मॉडल वही है वाटरमेलन वाला, कि तरबूज का जो रेड पार्ट होता है वो किसी भी एटम के पॉजिटिव पार्ट को शो करता है, और जो उसमें सीड्स होते हैं उस तरह से इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव पार्ट में एम्बेड रहते हैं। This is the model of Thomson model, जिसका मैंने डायग्राम बना रखा है समझने के लिए। नेक्स्ट है लिमिटेशन। सबसे पहली लिमिटेशन इसकी ये है कि उसने स्पेक्ट्रल सीरीज ऑफ हाइड्रोजन या किसी भी एटम के बारे में नहीं बताया था। अभी हम स्पेक्ट्रल सीरीज भी देखेंगे हाइड्रोजन की, बट इसने नहीं बताया था। सेकंड लिमिटेशन इसकी ये थी कि इसने स्कैटरिंग ऑफ अल्फा पार्टिकल्स, जो कि हम रदरफोर्ड में भी करेंगे, वो भी नहीं बताया था। तो इसकी कमियों को दूर करा था रदरफोर्ड ने। तो रदरफोर्ड का अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट देख लो क्या था, बहुत सिंपल है। सबसे पहले एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस लिया जो अल्फा पार्टिकल को रिलीज करेगा, और वो रिलीज करते हुए गया गोल्ड फॉइल पे, मतलब कि एक तरीके से उसने बॉम्बार्डिंग करी गोल्ड फॉइल पे। तो ऑब्जर्वेशंस क्या क्या आई देखो, यहाँ पे Z N S zinc sulphide की स्क्रीन होती है, जिससे कि हमें पता चले कि अल्फा पार्टिकल्स कहाँ पे कोलाइड कर रहे हैं या टकरा रहे हैं। तो इसके ऑब्जर्वेशन देखो क्या हुई। सबसे पहले ऑब्जर्वेशन ये आई कि maximum number of the alpha particles straight pass हो गए, कहीं भी डिफ्लेक्ट नहीं हुए। तो इससे उसने बताया कि भाई एटम जो होता है उसका मोस्ट ऑफ द स्पेस खाली होता है। सेकंड ऑब्जर्वेशन ये थी कि ओनली 0.14% 1 डिग्री से ज़्यादा स्कैटर हुए, बहुत कम होते हैं। एंड थर्ड ऑब्जर्वेशन ये थी कि सिर्फ 8000 में से सिर्फ एक अल्फा पार्टिकल ऐसा है जो 90 डिग्री पर गया। और इन तीन ऑब्जर्वेशन पर डिपेंड होकर उसने अपना एटॉमिक मॉडल दिया था। वो क्या था? सबसे पहला पॉइंट उसने कहा कि पूरे एटम का जो मास है वो पूरे एटम में ना डिस्ट्रीब्यूट होकर किसी एक पॉइंट पर होता है, जिसे सेंट्रल कोर या न्यूक्लियस कहते हैं। सेकंड पॉइंट उसने बोला कि इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के चारों तरफ होते हैं और वो रिवॉल्व करते हैं न्यूक्लियस के चारों तरफ अलग अलग सर्कुलर ऑर्बिट्स पर। एंड थर्ड पॉइंट उसने ये बोला था कि क्योंकि एक पूरा एटम अपने आप में न्यूट्रल होता है, तो जितना पॉजिटिव के पास चार्ज होता है, मतलब न्यूक्लियस के पास चार्ज होता है, उतना ही चार्ज होता है इलेक्ट्रॉनों पर। और उसके रिवॉल्व करने का रीजन होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, बिकॉज रिवॉल्व करने के लिए इलेक्ट्रॉनों को सेंट्रल पिटल फोर्स चाहिए होता है, जो उसे मिलता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से बिटवीन इलेक्ट्रॉन एंड न्यूक्लियस, जहाँ पे प्रोटॉन होता है। नेक्स्ट है limitation of Rutherford's model. So first limitation Rutherford की ये है कि जब इलेक्ट्रॉन कंटिन्यू रिवॉल्व कर रहे हैं तो उसकी एनर्जी लॉस होगी, और जब उसकी एनर्जी लॉस होगी तो वो घूमते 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 कहाँ जाके गिर जाएगा, न्यूक्लियस पे। पर ऐसा तो एक्चुअली होता नहीं है, तो ये इसकी फर्स्ट लिमिटेशन है। सेकंड लिमिटेशन ये थी कि अगर इलेक्ट्रॉन कंटिन्यू रिवॉल्व कर रहे हैं तो वे कंटिन्यू स्पेक्ट्रम देना चाहिए थे। कंटिन्यू स्पेक्ट्रम वो होते हैं जिनकी बाउंड्रीज को आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, जैसे रेनबो, आपको पता नहीं चलेगा वो कब रेड येलो हो गया, बट हमें मिलता है लाइन स्पेक्ट्रम जो अभी हम देखेंगे। तो रदरफोर्ड की लिमिटेशन को दूर किया था बोर मॉडल ने। तो देखते हैं बोर मॉडल क्या था। देखो इसके तीन बेसिक पोस्टुलेट्स हैं। फर्स्ट है इसमें कि कुछ सूटेबल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं, जो जितना पास होगा वो उतना ज़्यादा रिवॉल्व करता है, ऐसा बोर ने कहा था। नेक्स्ट पॉइंट है इलेक्ट्रॉन्स उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे जिसका एंगुलर मोमेंटम H upon two pi का इंटीग्रल मल्टीपल होगा। इंटीग्रल मल्टीपल मतलब या तो वैल्यू वन होगी, टू होगी, थ्री होगी, पॉइंट में नहीं होगी। नेक्स्ट पॉइंट बोर मॉडल ने कहा था कि इलेक्ट्रॉन घूमते हुए कभी भी इलेक्ट्रॉन की एब्जॉर्प्शन या एमिशन नहीं करेंगे, वो तभी एब्जॉर्प्शन या एमिशन करेंगे एनर्जी का जब इलेक्ट्रॉनों को अपनी इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाना हो या फिर आउटर ऑर्बिट से इनर ऑर्बिट में आना हो। तो अगर वो इनर से आउटर में जाएगा, मतलब कि लोअर से हायर में जाएगा, तो ऑब्वियस ही बात है कि वो एनर्जी को गेन करेगा, तभी तो रॉकेट ऊपर जाता है। और जब इलेक्ट्रॉन आउटर ऑर्बिट से इनर ऑर्बिट में आएंगे तो एनर्जी को एमिट करते हुए आएंगे। Next is expression for radius, velocity and energy, जिसका डेरिवेशन ये रहा एंड फॉर्मूला ये रहा रेडियस का। आपको बस याद रखना है कि रेडियस ऑर्बिट पे डिपेंड करती कैसे है, तो जिस ऑर्बिट की आप बात करो उसके स्क्वायर पे डिपेंड करती है, मतलब कि ऑर्बिट जितना ज़्यादा जाता जाएगा उसकी रेडियस उतनी ही ज़्यादा होती जाएगी, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ऊपर वाले फॉर्मूले से। एंड आर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एटॉमिक नंबर के। एटॉमिक नंबर मतलब जैसा हाइड्रोजन का वन, हीलियम का टू, लिथियम का थ्री, ओके। एंड मैंने यहाँ पे एक और फॉर्मूला लिखा है रेडियस का जो कि मीटर में है। और रेडियस के इस फॉर्मूले में सारी वैल्यूज कांस्टेंट है। H is a Planck constant, K is electrostatic constant, E is charge of electron, M is a mass of that electron. तो जब इन सारी वैल्यूज को हम पुट कर देते हैं तो वैल्यू ये आती है मीटर में, जिसका फॉर्मूला ये रहा। नेक्स्ट है फॉर वेलोसिटी, जिसका डेरिवेशन ये रहा, बहुत छोटा है, एंड फॉर्मूला ये रहा। और अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो जेड की वैल्यू वन हो जाएगी और उसके लिए वेलोसिटी का फॉर्मूला ये आ जाएगा। नेक्स्ट है टोटल एनर्जी। अब देखो ये टोटल एनर्जी कहाँ कहाँ से आई है, एक काइनेटिक एनर्जी से, एक पोटेंशियल एनर्जी से, मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हुए दो तरह के एनर्जी को होल्ड करता है। फर्स्ट है kinetic energy due to its velocity and second is potential energy due to its position, क्योंकि वो अपनी एक्सिस पर भी घूमता है और रिवॉल्व करते हुए भी घूमता है, जिसका डेरिवेशन ये रहा एंड जिसका फॉर्मूला ये आता है minus thirteen point six Z square upon N square, किसमें, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। माइनस साइन ये शो करता है कि जो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है वो बाउंड है न्यूक्लियस से by electrostatic force. Electron volt को जूल में चेंज करने के लिए 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से मल्टीप्लाई किया जाता है, मतलब कि चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई किया जाता है। और अगर आपको हाइड्रोजन के लिए निकालना है तो जेड की वैल्यू वन रख दोगे, ये तो अंडरस्टूड वाली बात है, ये आगे हाइड्रोजन के लिए। नेक्स्ट है हाइड्रोजन लाइन स्पेक्ट्रल सीरीज, जिसकी अभी मैं बात कर रहा था। तो इसमें पांच तरह की सीरीज होती है, लाइमन, बामर, पास्टन, ब्रैकेट, पीफंड। तो लाइमन सीरीज देख लो क्या होती है। देखो लाइमन सीरीज बहुत सिंपल है। अगर इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ऑर्बिट पे आ रहा है, आ कहीं से भी रहा हो, अगर वो फर्स्ट ऑर्बिट पे आ रहा है तो वो लाइमन सीरीज के अंदर आएगा, जिसके वेव नंबर का फॉर्मूला ये रहा, आर फिर ब्रैकेट में वन अपॉन वन का square minus one upon N two का स्क्वायर, मतलब कि यहाँ पे एन वन होगा और एन वन की वैल्यू यहाँ पे वन है, बिकॉज आता किस पे, फर्स्ट ऑर्बिट पे आता है, और एन टू कुछ भी हो सकता है two three four five six. और लाइमन सीरीज किस रीजन में मिलती है, अल्ट्रा वायलेट रीजन में मिलती है। सेम ऐसी है बामर सीरीज। बामर क्या होगा कि अब electron N is equal to two पर आएंगे, आएंगे कहीं से भी, जिसके वेव नंबर का फॉर्मूला ये रहा, वन अपॉन लैम्डा होता है ये। अब यहाँ देखो इसके फॉर्मूले में टू स्क्वायर आ रहा है, आर होता है रिडबर्ग कांस्टेंट। अब ये टू क्यों आ रहा है, क्योंकि दूसरे ऑर्बिट पर आ रहा है, पर एन टू की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, थ्री से भी आ सकता है, फोर से भी आ सकता है, इनफाइनाइट से भी आ सकता है। और ये कहाँ पे पड़ती है, ये हमारे visible part of the spectrum में लाया करती है। नेक्स्ट है पास्चन सीरीज। अब ये बताओ कहाँ आएगी? ये आएगी n is equal to three पर, मतलब कि N one is equal to three पर, जहां पर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। कहाँ से आ रहे हैं? कहीं से भी आए, फोर से आ सकते हैं, फाइव से आ सकते हैं, सिक्स आ सकते हैं, किसी भी आउटर ऑर्बिट से आ सकते हैं। ये वेव नंबर का फॉर्मूला ये रहा, अब तो आपको समझ में आ रहा होगा, जो कि लाई करती है इंफ्रारेड रीजन पर। इसके बाद सारी इंफ्रारेड पर ही पड़ती है। नेक्स्ट है ब्रैकेट सीरीज। अब ब्रैकेट सीरीज कहाँ पे आएगी? जब इलेक्ट्रॉन कहाँ पे आएगा? फोर्थ ऑर्बिट पर आएगा। कहाँ से? Five six seven eight two infinite तक, जिसके वेव नंबर का फॉर्मूला ये रहा। और पी फंड सीरीज मुझे बताने की शायद जरूरत नहीं है, अब अब आपको समझ में आ गया होगा कि अब जब इलेक्ट्रॉन कहाँ पर आए, सही बोला, तब वो क्या हो जाएगी? पी फंड सीरीज हो जाएगी, जिसके वेव नंबर का फॉर्मूला ये रहा। और ये भी इंफ्रारेड रीजन पर ही पड़ती है, बस थोड़ा बहुत वेवलेंथ का डिफरेंस होता है। नेक्स्ट है एनर्जी लेवल डायग्राम। देखो एनर्जी लेवल डायग्राम कुछ नहीं होता, जब हम इलेक्ट्रॉन की एनर्जी को एक डायग्राम से शो करते हैं इस तरीके से कि Lyman series n is equal to one पर है तो इसकी वैल्यू होती है minus thirteen point six electron volt, जो भी हमने निकाली। N is equal to two पर होती है बामर सीरीज की minus three point four electron volt. तो इस डायग्राम को एनर्जी लेवल डायग्राम कहते हैं, जो कि बहुत सिंपल है, ये रहा। सो आई होप आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को रिवाइज किया होगा। सो पेपर की तैयारी करो, अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखो एंड बी हैप्पी।